So hi and welcome to this another episode with me Arshi और एक और वीडियो के साथ हम साथ में हैं और आज हम बात करने वाले हैं CMAT 2023 के थ्रू कॉलेजेस के बारे में। CMAT 2023 की डेट्स जो हैं वो आउट हो चुकी हैं, 4 तारीख को एग्जाम होने वाला है। I think आपके पास हार्डली 13 दिन का टाइम है, बट एग्जाम स्टूडेंट्स दे रहे हैं कहीं ना कहीं अच्छे कॉलेजेस में जाने के लिए, या फिर जिन्होंने इससे पहले कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं दिया था वो CMAT के थ्रू अपनी स्टेट में भी कई सारे गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेजेस को टारगेट करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक जेनेरिक ओवरव्यू कि आप कौन से कॉलेजेस को CMAT के थ्रू टारगेट कर सकते हैं, आपके लिए कौन से ऑप्शन सही है, वो डिस्कस करने वाली हूँ। So let's get started. So welcome back to this episode, right? And हम बात कर रहे हैं colleges through CMAT 2023। I think अगर हम सबसे पहली चीज़ बात करें कि टॉप कॉलेजेस जनरली जो टॉप कॉलेजेस है जिसके लिए आपके परसेंटाइल CMAT में काफ़ी अच्छे होने चाहिए वो कौन से हैं, तो आप कैप के through J B I M S target कर सकते हैं। JBIMS Mumbai आप टारगेट कर सकते हैं, इसके लिए कोई इंटरव्यू प्रोसेस नहीं है, but for this 99 plus percentile CMAT में चाहिए। Then उसके बाद बच्चा चाहे तो बच्चा सिमश्री भी <clears throat> सिमश्री भी अप्लाई कर सकता है, और सिमश्री के लिए भी अगर हम बात करें तो एज सच कोई इंटरव्यू प्रोसेस नहीं है, आपको इंडिविजुअली अप्लाई नहीं करना पड़ता। सीईटी की कैप काउंसलिंग होती है, वहां पे आप थ्रू CMAT अप्लाई कर सकते हैं and you can go to this college. तो ये तो दो कॉलेजेस हो गए जहां पे आपको इंडिविजुअली एप्लीकेशन नहीं भरना है। सीईटी अभी जब इस मंथ के लास्ट में कंडक्ट होगा उसके बाद डेट्स आएंगे, then you have to participate. अब अगर हम बात करें जिन कॉलेजेस में आपको इंडिविजुअली अप्लाई करना है, जो आप देख सकते हैं that is called JIMS Goa, कहीं डेट है कहीं डेट नहीं है। तो सबसे पहला कॉलेज है जिम्स गोवा, आप इसको लिस्ट में रख सकते हैं। अगर आप मुंबई में ही देख रहे हैं तो आप केजे सोमैया अप्लाई कर सकते हैं CMAT के थ्रू, ठीक है। अगर हम केजे सोमैया के बाद बात करें तो आप ग्रेट लेक्स चेन्नई अप्लाई कर सकते हैं, राइट। ग्रेट लेक्स चेन्नई के बाद अगर हम बात करें तो फिर आप NIBM Pune apply कर सकते हैं, या RBI owned college है। आप NIA Pune apply कर सकते हैं, नेशनल इंश्योरेंस अकेडमी, ये भी इंश्योरेंस के लिए एशिया में, इंडिया में टॉप कॉलेजेस की लिस्ट में आता है। Again I am telling you, I have said this in n number of my videos कि कॉलेजेस जो हैं वो प्रोफाइल टू प्रोफाइल वेरी करते हैं। अगर आपका let's say percentile कम है, आपका अकेडमिक्स कम है तो कॉलेजेस अलग होंगे, आप मार्केटिंग देख रहे हैं तो कॉलेजेस अलग होंगे, आप फाइनेंस देख रहे हैं तो कॉलेजेस अलग होंगे, आप एचआर देख रहे हैं कॉलेजेस अलग होंगे, आपका कम्युनिकेशन अच्छा है कॉलेजेस अलग होंगे, आपका कम्युनिकेशन थोड़ा सा भी एवरेज लेवल पे है और आपको ऐसा कॉलेज चाहिए जो उस पर काम कर सके, आपकी पर्सनैलिटी इन्हांस कर सके, तो कॉलेजेस वेरी करेंगे। तो बहुत सारे पैरामीटर्स है जिसके बेसिस पे profile to profile colleges vary करते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं आपके लिए कौन सा कॉलेज सही है, आप स्टूडेंट से कनेक्ट करना चाहते हैं, आप कितना इन्फ्लेटेड एवरेज पैकेज है उन कॉलेजेस का उसको जानना चाहते हैं तो नीचे एक प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म दिया है जिसको फिल करके भी आप डिटेल्स ले सकते हैं। तो आई थिंक अभी हमने बात की जेबीआई में SIMSRee, GIMS Goa, KJ Somaiya, Great Lakes Chennai, NIBM Pune, NIA Pune, आप आईएफएमआर चेन्नई कर सकते हैं, फाइनेंस के लिए काफी नोन कॉलेजेस में है। मैंने अगर थोड़ा सा कम परसेंटाइल में अगर आप चाह रहे हो तो फिर आप वेलिंगकर बी स्कूल अप्लाई कर सकते हो, ग्रेट लेक्स गुड़गांव अप्लाई कर सकते हो, कम परसेंटाइल पे है, राइट। आप अप्लाई कर सकते हो you know IMT Nagpur, बच्चे अप्लाई करते हैं आईएमटी हैदराबाद। कई बच्चों को conditional offer letter in colleges से आ चुके हैं, आईएमटी नागपुर एंड हैदराबाद से। कंडीशनल एज इन CMat में आपका इतना परसेंटाइल रहा तो आपका हो जाएगा। तो आईएमटी नागपुर, आईएमटी हैदराबाद हो गया। आप आईएमआई के भी दोनों कैंपसेस चाहो तो इसी के थ्रू बढ़ सकते हो। आईएमटी नागपुर और आईएमटी हैदराबाद में आई थिंक थोड़ा सा आईएमटी हैदराबाद ज्यादा बेटर कर रहा है, आईएमआई कोलकाता, आईएमआई भुवनेश्वर में थोड़ा सा भुवनेश्वर ज्यादा बेटर कर रहा है। दो कोलकाता पहले स्टैब्लिश हुआ था, यहाँ पे नागपुर पहले स्टैब्लिश हुआ था। फिर उसके बाद अगर आप चाहो तो आप यूबीएस मुंबई भर सकते हो। यूबीएस के पीजीडीएम क्लोज हो चुके हैं, बट इनके जो ग्लोबल वाले प्रोग्राम्स हैं आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहें तो आप आईटीएम भर सकते हैं मुंबई, ठीक है। आप चाहें तो आप you know Christ Bangalore भी भर सकते हैं, CMat एक्सेप्ट करता है। कई बच्चे स्पेशली बिहार के बच्चे काफी एम्फेसिस करके करते हैं। अब जैसे मेरे लिए कुछ बच्चों के लिए ये उतना अच्छा ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि ये बीबीए के लिए थोड़ा ज्यादा नोन कॉलेज है। उसके अलावा इनटेक इसका भी थोड़ा ज्यादा है, दो तीन कैंपसेस है, पुणे में भी है, बैंगलोर में भी है। आप चाहो तो आप जाइम का बैंगलोर वाला कैंपस भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप एचआर के लिए देख रहे हो आप जिस रांची अप्लाई कर सकते हो, आप जयपुरिया भी अप्लाई कर सकते हो, राइट। जयपुरिया के बाद अगर हम बात करें तो आप बच्चा you know soil का पीजीपीएम जो एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम कह रहे हैं, क्योंकि उनके पीजीडीएम को लेके कुछ नेगेटिव रिव्यूज हैं, पर अगर आप एग्जीक्यूटिव वाले देख रहे हैं तो आप सॉइल अप्लाई कर सकते हैं। बीएमएल है, you know OP Jindal है, राइट, आईएलएम है। देन उसके बाद अगर आप बैंगलोर में और कॉलेजेस देखोगे तो आप अलायंस भी कर सकते हो, आप आईएसबीआर भी कर सकते हो, आप you know IABS भी कर सकते हो, लेक्सिकन कर सकते हो, इंडस कर सकते हो पुणे में, राइट, टीआईबीएम कर सकते हो, बालाजी कर सकते हो। दिल्ली में ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस है, फर्स्ट टाइमर है, आईएमएम है, राइट, एनडीआईएम है, देन उसके बाद जिम्स रोहिणी है, जिम्स कालकाजी, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो आप ओवरऑल CMat के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। गवर्नमेंट कॉलेजेस में you know आप कई सारे एनआईटीज में अप्लाई कर सकते हैं जिनके प्लेसमेंट्स अच्छे हैं। अगर आप आरओआई देख रहे हैं, एनआईटीज टारगेट करते टाइम आपको कहीं ना कहीं ये देखना है कि एनआईटी में you know एक तो आरओआई तो मिलेगा that is for sure, but कई सारे एनआईटीज में मैंने ये देखा है कि थोड़ा सा सेल्स प्रोफाइल ही सिर्फ थोड़ी डोमिनेंट है, बाकी प्रोफाइल्स के लिए उतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं है, तो आप वो देख सकते हैं। तो उसके बाद अगर आप जैसे कई सारे स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस जैसे एमपी में यू नो एक I M S D A V भी, आप उसको CMAT के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं, राइट। एंड, uh, तो ऑल इन ऑल आपके पास काफ़ी सारे बकेट में ऑप्शन है थ्रू CMAT जिनको आप अप्लाई कर सकते हैं। बिकॉज कुछ टाइम पहले मैंने एक पोल डाला था जहां पे हम डिस्कस कर रहे थे कितने स्टूडेंट CMAT 2023 का वेट कर रहे हैं, जहां पे ऑलमोस्ट 75% बच्चों ने बोला था आउट ऑफ 1500 स्टूडेंट्स कि भाई हम वेट कर रहे हैं CMAT 2023 का। तो I think wait is about to over, because मुझे लगता है एग्जाम के बहुत जल्दी रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट ज़्यादा डिले नहीं होगा क्योंकि एग्जाम ऑलरेडी काफ़ी डिले हो चुका है। पर मैं फिर वही कहूँगी, ऑनलाइन जो इन्फॉर्मेशन है वो काफ़ी हाइप्ड इन्फॉर्मेशन है। कई जगह पे मैंने देखा है यू नो कॉलेजेस ग्यारह ग्यारह बारह बारह लाख एवरेज क्लेम कर रहे हैं, बट उतना नहीं है, 15 लाख क्लेम कर रहे हैं उतना नहीं है, राइट। लेट्स से प्लेसमेंट है बट मार्केटिंग के लिए, जैसे कल मैं एक बच्चे से बात कर रही थी, एक मुंबई का कॉलेज है, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस कॉलेज के बारे में पूछते हैं, तो मैं शुरू में जब मैंने क्वेश्चंस पूछने चालू किए तो he was like talking I mean good things and I said मैं आपका नाम नहीं यूज़ करूंगी, just try to be like कि भाई कैसा कॉलेज है, क्योंकि वो एमएमएस भी कराता है। तो फिर देन ही सेड कि यू नो अगर आप 95 96 परसेंटाइल पे ये कॉलेज ले रहे हो आइदर इवन फॉर एमएमएस या फिर पीजीडीएम के लिए, तो एवरेज पैकेज पाँच साढ़े पाँच लाख से ज़्यादा का नहीं है। उस केस में बच्चों को ये सजेस्ट करूंगा इससे कई सारे दूसरे बेटर ऑप्शंस को आप ट्राई कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे ये भी एक चीज़ है जो काफ़ी वेरी करती है when it comes to shortlisting a right college, right. तो प्लीज़ पूरा रिसर्च करो, कहीं पे भी आपको लग रहा है कोई हेल्प चाहिए, आपको स्टूडेंट से कनेक्ट करना है, आपको कॉलेजेस कौन से अप्लाई करने चाहिए, कहाँ फॉर्म्स ओपन है, कहाँ फॉर्म्स ओपन नहीं है, कितने पैकेजेस में इन्फ्लेशन है, लेट्स से फाइनेंस के लिए मैं कौन सा कॉलेज CMAT के थ्रू रखूं, लेट्स से मुझे इंदौर में कॉलेजेस चाहिए कौन सा रखूं, लेट्स से मुझे पुणे में चाहिए, मुझे बैंगलोर में चाहिए, आप वो सारे सवाल पूछ सकते हो नीचे का फॉर्म फिल करके। So that's all about this episode. Do share this video with your friends and for more such video like this do not forget to like, share and subscribe.
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.